आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे आई क्रिकेट में आपका बहुत बहुत स्वागत है वीडियो को शुरू करने से पहले हम आपको बता दें कि हमारे चैनल पर एक गिववे चलना है आईफून 11 प्रो मैक्स का जी हां इसमें पार्ट लेने के लिए आपको सिंपली वीडियो को लाइक करना होगा चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और वीडियो को शेयर करना होगा 100 के पूरे होते ही, हम आप में से किसी एक सबस्क्राइबर को आई-फून 11 प्रो बैक्स देंगे इस साल मार्च में भारत दच्जड अफरीका सीरीज से पहले उन्हें कमेंटरी पैनल से बाहर कर दिया गया था हालाकि या सीरीज कोरोना महामारी के चलते पूरी नहीं हो पाई थी मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार संजा माजरेकर चाहते हैं कि उन्हें 19 सितंबर से युए में शुरू होने वाले IPL के लिए दोबारा कमेंटरी पैनल में शामिल किया जाए बोर्ट को लिखे गए एक मेल में उन्होंने आश्वासन दिया है कि वा बीसी सी आई के दिशा नर्देशों का पालन करेंगे बोर्ट को माजरेकर की ओर से या दूसरा इमेल भीजा गया है माजरेकर ने लिखा है कि IPL की तारिखों का एलान हो चुका है अब बीसी सी आई टीवी जल्दी अपने कमेंटेटर पैनल का चैन करेगा बोर्ट के द्वारा तै किये गए दिशा नर्देशों के तहत काम करने में खुशी होगी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पिछले साल वर्ड कप के दौरान संजे मांजरेकर ने रविन जड़ेजा के उपर एक टिपड़ी की थी उन्होंने कहा था कि रविन जड़ेजा इत्ते अच्छे औल्राउंडर नहीं है इसको लेकर खिलाडियों ने बोर्ड से सिकायद दज कराई थी और वहीं बहा जाता है कि अपनी टिपड़ियों का खामिया मांजरेकर को भुगतना पड़ा और उन्हें कमेंटरी पैनल से हटा दिया गया बोर्ड के एक अधिकारी ने कहा है कि मामला सुलजा लिया गया है मांजरेकर ने वादा किया है कि वह टीवी कमेंटेटरों के लिए तैय नियमों का पालन करेंगे हाला कि इस बात पर आकरी फैसला बोर्ड अधज, सौरफ गांगुली और सचिव शाह लेंगे भारत के पूर बल्लेबाद मांजरेकर लंबे समय से कमेंटरी करते रहे हैं झाल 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 झाल